Hello, this is Ashwani and welcome back to another video. देखो, आज मैं बताता हूं कि जितने सारा वर्क प्रेशर है, जॉब प्रेशर है, वो सारी चीजें तुम हैंडल कैसे करोगे। और अगर तुम्हारी नई जॉब लग रही है और अगर तुम जॉब लेना चाहते हो या फिर जॉब ढूंढ रहे हो, तो इतनी सारी चीजों को तुम आसान कैसे करोगे। तो इस वीडियो को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया है। पहला, अगर मैं जॉब लूंगा और मुझे जॉब नहीं मिल रही है, उसका प्रेशर है, फैमिली का प्रेशर है, सोसाइटी का प्रेशर है, दोस्तों की जॉब लग गई है उसका प्रेशर है, इसको कैसे हैंडल करेंगे। दूसरा, अब मेरी जॉब लग गई है, मेन रोल वहां से स्टार्ट होता है, तो ऑफिस में जितना काम मिल रहा है, कैसे बिहेव करना है, कैसे क्या सीखना है, इन चीज़ों को मैं कैसे अपने पॉइंट ऑफ व्यू से हैंडल करूंगा। तो देखो, पहले हम बात करते हैं कि भैया पहली चीज़ क्या कि मैं जॉब ढूंढ रहा हूं, तो मेरे को बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस, Telegram मैसेजेस या फिर यूट्यूब वीडियोस पे भी कमेंट्स आते हैं कि मैं बहुत दिन से जॉब देख रहा हूँ लेकिन मिल नहीं रही है, या फिर वो कहते हैं कि मैं जावा पढ़ रहा हूँ। देखो, आपके साथ नहीं है, मेरा खुद का भाई ट्रिपल I T Bhagalpur में है। जॉब्स के लिए उसके, हम, मैं जिस कॉलेज में था जहाँ से मैंने किया, अब तक इस टाइम तक मेरा प्लेसमेंट हो चुका था, लेकिन मेरे भाई का नहीं हुआ है, ठीक है। तो अब देखो कि ये सारा सब कुछ तुम्हारे लिए नहीं, मेरी फैमिली में भी है, तो मैं जैसा उसको समझाता हूँ वैसा मैं तुम्हें समझा रहा हूँ। अगर तुम जॉब देख रहे हो तो ये बिल्कुल मत सोचो कि अगर तुम्हारे कॉलेज से तुम्हारी जॉब नहीं लगी तो तुम बाहर जाके नहीं ले पाओगे। हाँ, एक बात मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा, एक बहुत ज़्यादा क्लियर कर दूं, डिमोटिवेट मत होना, बस ये ज़्यादा तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा हार्ड होने वाला है। क्यों? क्योंकि तुम्हारे बैच के बच्चे और दूसरे जो पास आउट हो चुके हैं वो बच्चे, क्योंकि मैंने ऑफलाइन जॉब ली है, मुझे पता है, ये सारा कंपटीशन बहुत हार्ड हो जाएगा, ठीक है। तो ये तुम कॉलेज से नहीं ले पाए, बाहर हार्ड होगा लेकिन मिल जाएगी बाबू, ठीक है। ये तुम्हें एक दिमाग में रख लेनी है बात। अब अगर मेरे कॉलेज में जॉब कंपनी नहीं आ रही है तो क्या मैं आउटसाइड देखूं? बहुत सारे लोगों के तो कॉलेज भी ऐसी जगह पे होंगे जहां आसपास कोई कंपनी नहीं आती होगी और आप आउट ऑफ कैंपस भी नहीं दे सकते। तो इस सिनेरियो में आप क्या करोगे? कोई नहीं, आप एक काम करो, फाइनल ईयर में लास्ट सेमेस्टर में वैसे भी कॉलेज नहीं जाते हो, जहां आप रहते हो वहां जाओ, या फिर जहां कंपनियां हैं वहां चले जाओ, जैसे कि गुरुग्राम हो गया, आपका बैंगलोर हो गया, आपका नोएडा हो गया। बट I suggest कि आप बैंगलोर जाना, ठीक है। अगर आप बैंगलोर जाते हो तो ट्राई फॉर एच एस आर, ठीक है। एच एस आर लेआउट नाम की एक जगह है जहाँ पे बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं, ठीक है। वहाँ पे रोज़ देखो, नौकरी नौकरी पे देखो आप, लेकिन वहाँ रहना मत, मैं ये सजेस्ट करूँगा, वहाँ रहना बहुत कॉस्टली है, क्योंकि मैं रहा हूँ, I know that. तो वहाँ वहाँ रहना बहुत कॉस्टली है, इधर उधर कहीं रह लेना, जॉब के लिए वहाँ देख लेना। तो ये मैंने बताया तुम्हें कि टेंशन बिल्कुल नहीं लेना बस, ठीक है। अगर एक बार नहीं लगेगा, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, छह बार, दस बार, जितनी बार में भी लगेगी। मेरा एक दोस्त है, जब मैं पास आउट हुआ था, जब वो पास आउट हुआ था, लेकिन मेरे जॉब लेने के तीन साल बाद उसकी जॉब लगी है। उसने सब कुछ ट्राई कर लिया।
और मैं एक बात तुमको बहुत निश्चित बता दूं कि फालतू के प्रोग्राम में मत फंसना, ठीक है। जैसे कि पे आफ्टर प्लेसमेंट होता है, पे आफ्टर प्लेसमेंट होता है, है ना, ये किसी के हैं। तुम्हें कोर्स करना है किसी का, देखो मैं ये नहीं कह रहा कि तुम एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में जाके करो, नहीं, तुम्हें खुद से सेल्फ प्लेस को कोर्स करना है तुम कर लो। तुम्हारी पहले पास स्किल्स हैं तो तुम बिल्कुल मत करो, अपने स्किल्स को रिवाइज करो। हाँ, पे आफ्टर प्लेसमेंट हो गया या फिर जो रीलेवल के नाम पे या फिर रीस्किल के नाम पे ऐसा कुछ बेच रहे, ऐसा कुछ भी मत करना। क्यों कह रहा हूँ मैं? क्योंकि तुम्हारे पास ऑलरेडी पैसे नहीं है, ऑलरेडी पैसे नहीं है। अब तुम जो चीज़ें करोगे उसमें वो बोलेंगे कि 2 लाख रुपए चार्जेस है, 3 लाख रुपए चार्जेस है, ये तुम अपने पापा से मांगोगे, ऑलरेडी पैसे नहीं है, अब तुम इन्हें परेशान करोगे, this is not a good thing, ठीक है। तो तुम खुद से स्किल डेवलप करो और खुद से जॉब ढूंढो। चौथा पॉइंट जो मैं तुम्हें बस कहने वाला हूँ कि टेंशन ना लेना बस, ठीक है। अगर 2 जॉब से तुम्हारा ऑफर लेटर नहीं निकला, 4 से नहीं निकला, तो 8वीं में तो निकल ही जाएगा, अगर तुम्हारे पास स्किल होंगी। मैं इस बात की गारंटी देता हूँ। लेकिन उससे पहले ये टेंशन तो तुम बाद में लोगे। सबसे पहले मेन इंपॉर्टेंट काम होता है कि तुम्हारे पास कॉल आनी चाहिए, तुम्हारे पास कॉल आनी चाहिए एचआर से। तो इसमें सारे प्लेटफॉर्म तुम यूज़ करो, तुम Linkedin यूज़ करो, तुम नौकरी यूज़ करो, तुम रेफरल यूज़ करो, ठीक है, या फिर करियर वेबसाइट यूज़ करो, ये सारी चीज़ें तुम यूज़ करो। कैसे भी करके तुम्हें एक कॉल चाहिए। और इनिशियली, इनिशियली मैं जो बच्चों को देख रहा हूँ कि कोई कह रहा है कि मन में ओपनिंग नहीं है, कोई कह रहा है कि जावा में ओपनिंग नहीं है फ्रेशर्स के लिए। देखो कंपनी को घंटा फर्क नहीं पड़ता कि आपने जावा सीखा है या फिर मन सीखा है, ये सारी चीज़ें आप अपनी मर्जी सीख रहे हो और ये सारा सब कुछ यूट्यूब पे प्रोपागेंडा है कि आपको एक पर्टिकुलर स्ट्रीम में डालने का, ठीक है। लेकिन मैं जितना तुम्हें बता रहा हूँ कि अगर तुम्हारी प्रॉब्लम स्किल अच्छी है, तुमने इन चीज़ों में से किसी पे एक पे काम कर रखा है, जावा पे, मन पे, डीएसए तुम्हें आता है, तो कंपनी जो चाहती है तुम्हें सिखा लेगी विद इन 6 मंथ, ठीक है। अगर मैं तुम्हें हायर करूंगा तो मुझे ये मतलब नहीं होगा कि तुमने अपने पास्ट में क्या पढ़ रखा है। अगर मैं तुमने जावा पे मन पे काम कर रखा होगा, माइक्रोसॉफ्ट डॉट नेट पे काम करती है, ठीक है। लास्ट टाइम जब मैंने इंटरव्यू दिया था माइक्रोसॉफ्ट का, तो मैं जावा डेवलपर हूँ, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट मुझे डॉट नेट पे काम करवाएगी। लेकिन मुझे इतना एक्सपीरियंस होने के बाद भी वो मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, उन्हें पता है ये बंदा, अ, जावा का बंदा है, लेकिन डॉट नेट पे काम करवाएगी। ऐसे ही तुम्हारे साथ है कि ये सब बातों में ना फंसो, जो तुम्हें काम करवाएगा वो तुम्हें ईजिली ले लेगा, ठीक है। अब बात आती है कि जॉब मैंने देख ली, पेशेंस तुम्हें खोना नहीं है। अब जॉब के बाद क्या होगा, जॉब के बाद क्या होगा? देखो जब मैंने कंपनी ज्वाइन की थी ना, तो इतना प्रेशर आता है जॉब के बाद कि उन्होंने मुझे 15 दिन दिए थे। इतनी सारी चीज़ें तो मैंने अपने कॉलेज में कभी नहीं पढ़ी कि मुझे मेवन भी पढ़ना है, मुझे कुछ नहीं आता था, मुझे गिट भी पढ़ना है, मुझे जावा भी रिवाइज करना है, ठीक है, मुझे सेलेनियम भी पढ़ना है क्योंकि मैंने as an automation engineer start किया था, मुझे वेब ड्राइवर ये सेलेनियम के पढ़ने हैं। अब देखो कॉलेज में तुम क्या करते हो, सारी चीज़ें पढ़ते हो, मेरी बात समझना, सारी चीज़ें पढ़ते हो, लेकिन वो तुम्हें नहीं पढ़नी है। अब ऑफिस में तुम्हें क्या करना है, वही पढ़ना है जो तुम्हारे काम का है, समझ में आया? काम का पढ़ना है, काम का।
और इतना लोड लेने की ज़रूरत नहीं है कि हर चीज़ काम के लिए हाँ हो जाएगा, दो मिनट में हो जाएगा, एक मिनट में हो जाएगा, तीन मिनट में हो जाएगा, ऐसे नहीं करना है, ठीक है। प्रॉपर सामने वाले बंदे को टाइम देने दो, उसके बाद भी नहीं होता है तो अपना टाइम लो, अपना टाइम लो हर चीज़ के लिए। अगर तुम्हें कोई प्रोजेक्ट मिल रहा है, कोई कह रहा है इस काम को कितनी देर में कर दोगे, वैसे तो स्टोरी असाइन होके, स्टोरी ग्रूमिंग होके तुम्हारी जो स्प्रिंट चलेगी उसमें तुम्हें फ्रेशर होगे तो कोई काम नहीं देगा, अगर इतना ज़्यादा काम नहीं देंगे। अगर तुम स्टार्टअप ज्वाइन करते हो तो, तो जैसे मैंने स्टार्टअप ज्वाइन किया था तो भाई आ, वो बहुत ज़्यादा काम देते हैं, हाँ, लेकिन जितना तुम्हें काम मिलेगा उतना तुम सीखोगे, लेकिन इतना ओवरलोड नहीं होना है कि तुम अपनी लाइफ भी बर्बाद कर लो, समझ रहे हो मेरी बात को? तो आराम से पढ़ो, लेकिन इतना हैवी जाके नहीं पढ़ना है। और मिस्टेक जो बच्चे करते हैं वो तुम ये सब पूरा पढ़ने की कोशिश मत करना कि ये सिलेबस नहीं है तुम्हारे बीटेक का या फिर बीसीए का, एमसीए का, तुम्हें बीटेक की डिग्री कंप्लीट नहीं करनी है इससे। वो जितना काम हो सकता है, मुझे सेलेनियम पढ़ने के लिए बोला था, जितने से ब्राउजर ऑन हो सकता है, जितने से मेरी छोटी मोटी ऑटोमेशन हो सकती थी, मैंने वो पढ़ के दे दी थी। तो तुम्हें वही सारी चीज़ें करनी है। अब गिट में तुम्हें चार पाँच चार, चार पाँच कमांड आनी चाहिए कि भैया इनिशियली अगर तुम्हें गिट नहीं आता है कि पुल कैसे लूँगा, क्लोन कैसे करूँगा, मर्ज कैसे करूँगा और मैं ब्रांच कैसे बनाऊँगा, आपका आधे से ज़्यादा काम इतने में हो जाएगा। उसके बाद जो भी काम है आप अपने सीनियर से पूछ लो, थोड़ी सी हेल्प ले लो, और या जब काम अटकेगा तब आप उसके लिए स्पेसिफिक टाइम ले सकते हो। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि अपने आप को ऐसी सिचुएशन में नहीं डालना, ठीक है। अब मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब तुम्हारी जॉब लग जाएगी कि हमेशा ना स्टार किड बनने की कोशिश मत करना। ये कैसे कि ये हमेशा स्टार किड की बात कर रहा हूँ, तुमने हमेशा अपनी क्लास में देखा होगा, जब तुम अपने कॉलेज में या स्टूडेंट में होगे, एक बच्चा होगा, कुछ भी होगा, वो हमेशा यही कहता होगा, किसी ने पूछा कि इसका आंसर क्या है, यस मैम। फिर दूसरा किसी ने पूछा इसका आंसर क्या है, यस मैम। तो उस यस मैम वाले का हमेशा हाथ खड़ा रहता होगा। तो तुम्हें ऑफिस में हमेशा यस मैम यस सर नहीं करना किसी के साथ भी, क्योंकि अगर तुम यस मैम यस सर करोगे, इससे तुम सामने वाले बंदे की एक्सपेक्टेशन बढ़ाते हो, और अगर तुम्हारी एक्सपेक्टेशन तुमने इतनी बढ़ा दी और वो तुम कभी मीट नहीं कर पाए, वो तुम्हें ही प्रॉब्लम करेंगी। तो ये यस मैम और यस सर, ये स्टार किड छोड़ के अपने दिमाग से शांति से, ठंडे दिमाग से काम करना है, ठीक है। और इन सारी चक्करों में नहीं पड़ना है कि मैं पहले यस सर यस सर कर लूँ, वहाँ पे तुम्हारी कोई वाह वाही नहीं हो रही है। तुम जितना तुम यस सर यस मैम करोगे, तुम्हें ज़िंदगी भर के लिए या फिर तुम्हें जब तक जब तक इस कंपनी में हो बहुत सारा काम दे दिया जाएगा, फिर रात को एक एक बजे दो दो बैठ बजे बैठ के करना उसको। तो काम उतना ही लो जितना तुम कर पाओ, फालतू में वाहवाही अपने मैनेजर की या फिर टीम लीड की लूटने के चक्कर में ये मत करो मैं कर दूंगा, मैं ये भी कर दूंगा, ठीक है। थोड़ा सा सोच समझ के कि ये काम आप ही को करना है, आप ही की, आपकी भी एक पर्सनल लाइफ है। और ये जो बच्चे एक्स्ट्रा जो दिखाते हैं ना कि मैं कर दूंगा मैं कर दूंगा, आप कभी भी देखना।
कॉलेज तक तो ये चलता था, लेकिन ऑफिस में इन्हीं को सबसे ज़्यादा काम मिलता है, क्योंकि करना वही है, सबके पास वही चौबीस घंटे हैं, लेकिन फिर ये एक्स्ट्रा जाग के करेंगे, एक्स्ट्रा काम में एफर्ट लगा के करेंगे। अब फिर ये जो मैं तुम्हें प्रॉब्लम्स बता रहा हूँ, ये सिर्फ तुम्हारे चार पाँच तीन से चार साल तक रहेंगी। फिर जब एक बार तुम तीन से चार साल के डेवलपर बन जाओगे, फिर तुम्हारे काम ऐसे हुआ करेंगे, ऐसे। क्यों? कि तुम सारी चीज़ों पे काम कर चुके हो, तुम्हें पता है क्या चलता है सारा सब कुछ, ईजिली तुम सारी चीज़ें ईजिली कर दोगे। तो I hope मैंने तुम्हें दोनों चीज़ें समझाई होंगी। इस टॉपिक के ऊपर मैं क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि एक बच्चे ने मुझे बोला था कि भैया वर्क प्रेशर, जॉब प्रेशर, ये सारी चीज़ें कैसे हैंडल करें। तो I think ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो थी तुम्हारे लिए। तो इन सारी चीज़ों में बस पढ़ना मत दोस्त, ठीक है, ये फालतू का टेंशन मत लेना, जॉब नहीं लगी, जॉब तो end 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 of the day लग जाएगी अगर तुम्हारे पास स्किल्स हैं तो, और जॉब लगने के बाद भी टेंशन मत लेना, ठीक है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, बच्चे ये देखते हैं कि उसका पैकेज ज़्यादा है, मेरा पैकेज कम है। चिल मारो थोड़ा सा लाइफ में, ठीक है। एक पॉइंट के बाद मेरी बात पे गौर करना, तुम्हें फ़र्क भी नहीं पड़ेगा किसका ज़्यादा है किसका कम है। तुम्हें ये पड़ेगा कि बस मैं थोड़ा चैन से सो रहा हूँ या नहीं सो रहा हूँ, बस। I hope मैंने ये बात तुम्हारी तुम्हारे दिमाग तक पहुँचा दी होगी, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपको ज्वाइन करना है आप ज्वाइन कर सकते हो। कुछ क्वेश्चन पूछते हैं वहाँ मुझसे पूछ सकते हो। Okay, I will see you next video, till then take care, bye bye.